आज हम लोग एक बहुती दिल्चस्प डिस्कुशन करने वाले हैं श्री लंका से जुड़ा हुआ और यहां पे हम लोग कुछ टर्म सीखेंगे इंटरनेशनल रिलेशन्स से जुड़े हुए यह आप आर्टिकल देख सकते हो और एफ का बैंड वैगनिंग विद चाइना तो आज हम लोग पहले जानेंगी कि बैंड वैगनिंग क्या होता है इसका काउंटर पार्ट क्या है और यह जो श्री लंका की कंटेनर टर्मिनल की पॉलिटिक्स चल रही है इस कंटेनर टर्मिनल के ऊपर जहां से उन्होंने इंडिया और जपान दोनों का भी हटा दिया है इस श्री लंका जियो पॉलिटिक्स और श्री लंकान सेक्यूरिटी से जुड़े हुए वो कुछ प्रेस्क्रिप्शन भी देते हैं श्री लंका को जो हम लोग एंड में देखेंगे तो लेकिन उससे पहले मैं हूँ आपका दोस्त राहूल साइगाउंकर अगर आप मुझे सबस्क्राइब तो आर चैनल स्टाडी आईक्यू चलिए सबसे पहले कुछ टर्म के बारे में जानते हैं क्यूंकि इस पर्टिकलर आर्टिकल में बैंड वैगनिंग की बात की गई है तो पहले दो टर्म के बारे में जानते हैं एक है बैंड वैगनिंग और एक है बैलेंस पावर देखिए ये दोनों समझ लीज़े कि opposite concept से इसलिए arrow भी बनाएगे इस तरह से balance of power one of the strategies है जो countries follow करती है और band wagoning एक और strategy है जो to certain extent opposite है बिल्कुर band wagoning का मतलब क्या है अगर आप इसका dictionary meaning देख लिजए band wagoning मतलब simple terms में अगर कोई fashion चल रहा है जैसे समझ लीजिए आपने एक movie देखिये जहां पे किसी hero ने सलमान खान ने कोई नई तरह की shirt पहनी है तो band wagoning effect क्या होगा कि वो एक trend बन जाएगा और आप उस band wagon को follow कर देंगे आप भी उस तरह की shirt करीदोगे आप भी उस तरह की fashion statement दोगे that is basic band wagoning यानि कि आप किसी और को follow करोगे that is the basic understanding of band wagoning और अगर लोग international relations की बात करें देखिये international relation में band wagoning क्या होता है कि एक देश के पीछे आप follow करोगे simply कि आपसी भी जो stronger रहेगा और आपका adversary भी हो सकता है तो आ आप उनको follow करोगे आप concede करोगे कि वो stronger partner है और अगर दोनों मिलके कुछ कर रहे हैं या फिर दोनों मिलके कुछ territory conquer कर रहे हैं कुछ etc कर रहे हैं तो वहाँ पे बड़ा share होगा उस powerful nation का तो band wagoning यहाँ पे क्या हुआ श्री लंका band wagoning behind China and it is not just one person मैंने खहा कि band wagoning क्या होता है कि अगर सल्मान ने एक shirt पहनी है और उनके fans उनको follow कर रहे हैं तो उसका मतलब बहुत से लोग है जो band wagon effect में जा रहे हैं और follow कर रहे हैं similar concept है कि China के पीछे बहुत से लोग band wagoning कर रहे हैं और maximum India के neighbors है ही who are band wagoning behind China अब band wagoning का opposite क्या होगा examples मैं आपको दे सकते हूं कौन-कौन follow कर रहे हैं जैसे पाकिस्तान हो गया मियनमार टू सर्टन एक्सटन बांगलादेश श्री लंका इस अब इस band wagoning का opposite क्या होगा balance of power लेकिए band wagoning में अगर मैं कमजोर party हूँ तो मैं follow कर रहा हूँ चाइना को लेकिन balance of power में क्या होगा दो parties की बीच मैं power balance करने की कोशिश करूँगा यानि कि मैं अपनी ताकत दूसरी जो देश है या दूसरी ताकत है उसके साथ match करने की कोशिश करूँगा that is called balancing the power और balance of power कैसे करेंगे इसके दो विकलप होते हैं किसी भी देश के पास एक विकलप होता है internal balance करना internal balance मतलब समझ लीजे चाइना के पास 100 हतियार है तो internal balancing की तहरत मैं भी अपने पास कम से कम 100 हतियार बनाऊंगा या फिर मेरे पास 100 हतियार मैं कहीं से लोगा तो internal balancing मतलब अपनी क्षमता बढ़ाना ये military बढ़ा सकते हैं, economic means से बढ़ा सकते हैं, etc. इसके अलाबा, एक और विकल भी होता है balance of power का, वो है external balancing. External मतलब, क्योंकि मेरी interlock शमता नहीं है, कि मैं खुद अपने defense equipment produce करूँ, तो मैं external balance करने की कोशिश करूँगा, मैं किसी के साथ partner हो जाऊंगा, मैं किसी के साथ alliance कर लूँगा, ताकि चाइना को balance करूँ, तो balance of power केवल दो देशों के बीच नहीं, दो गुटों के बीच भी हो सकता है, right? तो bandwagon मतलब, आप एक देश के पीछे जा रहे हो, balance of power मतलब, आप कोशिश कर रहे हैं कि दूसरे देश के match करें, तो चलिए बात करते हैं श्रीलंका की bandwagoning effect के बारे में, देखिए, श्रीलंका क्यों bandwagon कर रहा है, अगर आप हम लोग बात करें in general, स्टिफन एम वोल्ट बहुत या अच्छी चीज़ कहते हैं, वो कहते हैं कि जो भी weaker state होता है, they are more likely to bandwagon क्योंकि वो weak है, उन्हें पता है कि चाइना को वो match करी नहीं सकते तो चाइना के पीछे चले जाएंगे किसी एक country को support कर लेंगे, लेकिन अगर strong country है, medium power भी country है, तो वो जाएंगे balance of power के लिए, balance of power काफी फाइदमन चीज़ें, हम लोग end में देखेंगे कि bandwagon की problems क्या होती, जो श्रिलंका अभी face कर रहा है, और जो port geopolitics हो रही है अभी श्रिलंका में, with respect to the east container terminal that is a classic example of bandwagon चलिया देखते हैं, श्रिलंका की port geopolitics की बारे, देखिए क्या हुआ हाली में, श्रिलंका ने कहा कि इंडिया का कोई रोल नहीं रहेगा east container terminal है, इसकी शुरुवात कब हुई, 2019 में प्रेज़ेंट गोटाबाय राजपकसा ने एक MOU sign किया tripartite memorandum of understanding था, इंडिया, श्रिलंका, जपैन की बीच जहाँ पे, यह जो east container terminal है, कॉलंबो पोट का, उसको develop करने की बात की गई थी, अगेन यहाँ पे देखिएगा कि उन्होंने प्राइवेटाइज नहीं किया, although यहाँ पे बात कर रहे ही थे कि अडानी पोट्स को जाएगा etc, but remember, प्राइवेटाइज नहीं कर रहे थे, गोटाबाय राज़ापकसा वहाँ पे stake, जो मेंबरेंड अफ अंडरस्टाइडिंग में था 5149, यानि कि government would be majority stake, श्री लंका government इसके बावजूद protest हुआ श्री लंका में जो भी trade unions लगे हुए थे, कोलंबो पोर्ट के साथ उन्होंने काफी protest किया, उन्होंने कहा कि इंडिया के साथ अप क्यू कर रहे हैं, हम नहीं चाहते कि ये privatize हो etc. और इस protest की वज़े से, अटलीस श्री लंका ये कहता है कि union, जो trade unions थे, उनकी protest की वज़े से हम लोगोंने ये deal cancel किया है और इसके बदले में, we do know that श्री लंका ने offer किया है इंडिया को west जो container terminal है, अब इसके अलावा जो main container terminal है उसको control करते हैं पूरा चाइना ये तो हमें पता है, ठीक है? अब किस तरह की geopolitics हो रही है, देखिए port के उपर, इंडिया और जपान को इन्होंने sideline किया है, although इंडिया जपान मिलकर 49% stake ही रख सकते थे ECT में लेकिन 2017 में क्या हो रहा है श्री लंका ने 99 साल के लिए हमबंटोटा port को lease कर दिया चाइना को, यानि कि पूरा port ही समझ लीजिए, चाइना का है अभी तो what does this suggest? अब इसके अलावा, बात करते हैं हम लोग कि चाइना का किस तरह control हो रहा है, श्री लंका के उपर through port diplomacy, जो हम लोग हमेशा बात करते है, string of pearls एक pearl है, श्री लंका भी, इसके अलावा चाइना की बहुत सारी developments है in terms of weather, in terms of ports in Bangladesh, Myanmar, श्री लंका में भी है, श्री लंका में दो specific ports है, अगर आप श्री लंका का map देखिए, श्री लंका की पास चार major ports है, अब उसमें से एक port of Colombo, और एक port of Humbantota, और इन दोनों ports के उपर कबजा है, चाइना का, राइट, Humbantota को तो lease भी दे चुके हैं, और अगर आप Colombo की बात करें, Colombo में मैंने कहा कि Colombo का जो main container terminal है, वहाँ पे already China is working, इसके अलावा, China एक city बिल्ड कर रहा है, port city of Colombo, जहाँ पे 1.4 billion dollars वो invest कर रहे हैं, यानि कि port of Colombo भी चाइना के control में हैं, port of Humbantota भी to large extent चाइना के control में हैं, in fact, China is tightening its grip over Sri Lanka और अगर आप map देखें यहाँ पे the next target, next probable target of China would be the port of Gaul, which is the third major port, अब इसके अलावा, इंडिया की जरूर involvement है इस तरफ, port of Trincomalee इसके अलावा, minor ports भी है श्रीलंका पे, बट इन चार major ports के उपर नजर जरूर है चाइना की तो कुछ हद तक हम लोग यह कह सकती कोलमबो, हमबन टोटा और possibly in future, Gaul भी शायद चाइना के साथ ही चला जाएगा अब सवाल यह उठता है कि जो चाइना की dead trap diplomacy है, चाइना की control of the sport diplomacy है, क्या है श्रीलंका को पता नहीं है, क्यूंकि श्रीलंका ने अभी bandwagoning कर दी है चाइना की पीछे चले गए हैं, लेकिन उन्हें भी पता है कि it is very very problematic उनकी internal politics भी ऐसी चल रही है, उनकी opposition भी आ रही है कि why we are so much relying on चाइना इस तरह की बाते जरूर हो रही है, मैं उसका उधारान अपनी election campaigning के दौरान उन्हेंने कहा था, कि यह जो Humbantota port को lease किया है, मैं उसको renegotiate करूँगा, आप यहाँ पर देख सकते हो कि Shri Lanka wants to get out of this debt trap, Humbantota port they want it back, they want to renegotiate, इस तरह की खबरे आ रही थी, और आप date के उपर focus कीजिए कि December initially 2019 में ऐसी खबरे आ रही थी, उस ताइं पर election हुआ था, और election के बाद, President Gotava राजपकसा, जो उन्होंने promise किया था कि I would renegotiate the Humbantota port he did not renegotiate, immediately Shri Lanka के President का फिर से statement आया, कि हम लोग Humbantota port का जो agreement है, इसे renegotiate नहीं करेंगे, और जो 99 years की lease है, वो बरकरार रहेगी अब सवाल उठता है क्यों This is the real problem of bandwagoning, क्योंकि bandwagoning में जैसे आप चले गए हो, आप मान लेते हो कि दूसरा player, बड़ा player है तो उनको जादा फाइदे मिलेंगे, और to certain extent, China would have arm twisted here, कि वो Shri Lanka से कहे कि, we are not going to renegotiate Humboldtota port, या फिर कुछ और उन्होंने incentive अगरा कुछ दिया होगा, we do not know, right? But that means what? That means bandwagoning has its huge huge problems, and Shri Lanka is right now stuck in this bandwagoning problem, so इससे better है balance of power, जो India कर रहा है, right? क्योंकि balance of power में, India is trying to match up with China, कैसे हम लोग उने बहुत जादा infrastructure develop करने की बाते की है, defense infrastructure, defense expenditure हमारा बढ़ चुका है, right? तो यह सब क्या चीज़े है, balance कर रहा है हम लोग चाइना के साथ, लेकिन Shri Lanka has already decided for bandwagoning अब इस bandwagoning की problem क्या है? क्योंकि Shri Lanka ने कुछ हद तक एक side choose कर लिए, और Shri Lanka एक ऐसी country है, जो दो देशों की बीच फसा हुआ है, एक है इंडिया, एक है चाइना, जो balance of power में लगया हुए है, तो Shri Lanka की जो भी politics रहेगी, geopolitics रहेगी, port geopolitics रहेगी, it is going to somehow impact Shri Lanka-China relations, Shri Lanka-India relations, and by extension, I would say Shri Lanka-United States relations also. तो Shri Lanka की यह बहुत बढ़ी dilemma है कि किस तरह handle करें हम चाइना को, इसके अलाबा अभी आने वाले महीरों में UNHRC की meeting होने वाली है, human rights, जो council है, उसकी meeting होने वाली, वहाँ पे Shri Lanka would be answerable for the war crimes on Tamil minorities. तो Shri Lanka को उपर काफी pressure है, Shri Lanka को उपर काफी observation है. अब इन Shri Lankan government must go for recalibration as soon as possible. वो कहते हैं, bandwagon जो उन्होंने किया है चाइना की पीछे, it is rather counterproductive in the long run, and that is why it is better to go for balance. अब balance कैसे करेंगे? Balance, जैसे मैं कह सकता हूँ कि example है, टिपिकल Bangladesh का. Bangladesh is balancing it very decently, क्योंकि Bangladesh के अच्छे relations है इंडे के साथ भी, और चाइना के साथ भी. और वो अपनी strategic autonomy इस तरह यूस कर रहा है कि आर getting benefits both from China as well as India. So, this is nothing but trying to balance and not bandwagoning behind one big player. So, that is the prescription by Asanga Abhay Guna Sekar. That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. Jai Hind!